मेरे प्यारे साथियों, नमस्कार। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे puja खेड़कर आईएएस के मामले पर कुछ विचार करने जा रहा हूं और डेफिनेटली मैं जिन मुद्दों को लेकर के आप सबसे बातचीत करूंगा उनका संबंध सीधे-सीधे आपके सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन से होगा। स्पेशली मेंस में जो आपका फोर्थ पेपर है, जिसे आप एथिक्स का पेपर कहते हैं, उससे संबंधित होगा। puja खेड़कर के मामले को मैं आपके सामने नहीं रखने जा रहा हूं कि उन्होंने क्या-क्या किया, अब क्या-क्या किया जा रहा है। मुझे मालूम है कि इसके बारे में आप सबको मुझसे भी ज्यादा मालूम है। उसका कारण है, कारण यह है कि आप यही तो बनने जा रहे हैं जो puja खेड़कर बन चुकी हैं। तो स्वाभाविक है कि puja खेड़कर आपके लिए किसी समय एक मॉडल रही होंगी। आज भले ही वो आपकी आलोचना के केंद्र में आ गई हो और आनी भी चाहिए। तो स्वाभाविक है कि आपके मन में बहुत सारे संदेह होंगे, खासकर यूपीएससी की चयन प्रणाली को लेकर के। आपके मन में हताशा और निराशा का भाव भी होगा, जो बहुत स्वाभाविक है। लेकिन दोस्तों, हमेशा ऐसा नहीं होता है, वो एक अलग बात है। तो हम क्या करें? क्या सिविल सर्विस एग्जामिनेशन में अपीयर होना बंद कर दें? नहीं, मुझे लगता है कि puja खेड़कर ने अभी जो भी ये सब किया है, कम से कम उसका एक तो पॉजिटिव पक्ष है, और वो पॉजिटिव पक्ष ये है कि उसने अपने कारनामों से कम से कम अंदर जो सड़ांध बन रही होगी, सड़ांध हुई या नहीं हुई इसके बारे में हमारे पास कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन यदि चीजें अंदर पड़ी हुई हैं, सड़ गल रही हैं, तो वो सड़ांध तो पैदा करेंगी। तो एक काम तो किया है कि उस सड़ांध के ढक्कन को उन्होंने खोल दिया है। अब उसकी दुर्गंध से सब परेशान हैं, सब लिख रहे हैं। सोशल मीडिया पर आप देखिए कि कितनी सारी चीजें आ रही हैं, अखबारों में आ रहा है, उच्च स्तर पर भी इस पर बातचीत हो रही है और होनी भी चाहिए, क्योंकि ये सामान्य बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। तो दोस्तों, उस पर मैं आपसे कुछ कहने नहीं जा रहा हूं कि उन्होंने क्या-क्या किया। मैं इसको लेकर के जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो कुछ विचार पैदा हो रहे हैं, जिनके एग्जामिनेशन में हो सकता है कि पूछे जाने की संभावना हो, उन पर बात कर रहा हूं। सबसे पहले दो महत्वपूर्ण बातें। नंबर एक, कि puja खेड़कर ने ये जो कुछ भी किया, अपनी दिव्यांगता का प्रमाण पत्र दिया, नंबर एक। नंबर दो, बाकायदे जो obc का प्रमाण पत्र दिया है उसमें उन्होंने क्रीमी लेयर का फायदा लिया, यानी कि उन्होंने दिखाया कि मैं क्रीमी लेयर में नहीं आती हूं, मैं उससे बिलो में हूं, और इन दोनों के लिए प्रमाण पत्र दिया जाना जरूरी है, राइट। ये एक तरह से 420 का मामला है, फोर्जरी का मामला है। तो मेरे दिमाग में एक जो प्रश्न आ रहा है, और हो सकता है कि आप सबके दिमाग में भी आ रहा हो, कि उनके अंदर इस तरह का कारनामा करने का दुस्साहस आया कैसे? कैसे उन्होंने ये साहस जुटाया? इसलिए मैंने दुस्साहस शब्द का प्रयोग किया है। वो कैसे ये मान करके चल रही थी कि कभी न कभी ये बात सामने नहीं आएगी?
क्या सच में उन्हें ये जो हमारा तंत्र है, उस तंत्र के भोथरेपन पर, उसके कमजोर स्वरूप पर इतना बड़ा विश्वास था कि ये तंत्र उनका कभी कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेगा? अभी भी तंत्र क्या बिगाड़ेगा नहीं मालूम, वो तो सब भविष्य के गर्त में है। और मैं सोशल मीडिया में देख रहा था, कुछ लोग तो ये बाकायदे लिख रहे हैं कि कुछ नहीं, अभी ये हंगामा हो रहा है, छह महीने के बाद फिर से ये जो pujakhedkar हैं ये बाकायदे आईएएस की नौकरी करते हुए किसी जिले में कलेक्टर पदस्थ होंगी। इसका मतलब है कि लोगों का भरोसा इतना ज्यादा हिल गया है। तो सवाल ये उठता है कि ये दुस्साहस कहां से आया? जब आप इस दुस्साहस पर विचार करेंगे तो आपको साफ-साफ पता लग जाएगा कि ये दुस्साहस तंत्र को खरीद लेने की गलतफहमी के कारण आया, और ये गलतफहमी भी नहीं है, बल्कि कहीं ना कहीं उन्हें ऐसा लगता है कि ऐसा किया जा सकता है और उन्होंने ऐसा कर लिया, तो गलतफहमी कैसी? सवाल ये उठता है कि जो दिव्यांगता का जो प्रमाण पत्र दिया गया वो एक निजी संस्थान का है। निजी संस्थान के प्रमाण पत्र को कैसे मान्यता दी जा सकती है? आज के अखबार में आपने पढ़ा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है उसकी सुनवाई करते हुए एक प्रश्न पूछा कि आपने परीक्षा के नाम पर कितना धन जुटाया, तो उन्होंने कहा कि शायद 500 करोड़ रुपए, और उसमें से कितना खर्च किया, तो उन्होंने कहा कि 400 करोड़ रुपए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 100 करोड़ रुपए जो आपके बचे, तो आपने जो पेपर्स भेजे वो प्राइवेट कुरियर से क्यों भेजा? आपके पास 100 करोड़ रुपए थे। देखिए यहां जो प्राइवेट शब्द है वो बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो टेस्टिंग एजेंसी का जो सारा संकट है, मुझे ऐसा लगता है कि वो प्राइवेट एजेंसीज के कारण है। प्राइवेट एजेंसीज के द्वारा गोपनीयता को बनाए रखना आसान काम नहीं होता है। हमारा बजट बनता है, आप बताइए कि कितनी चीजें लीक होती हैं। यूपीएससी भी पेपर छापता है, कितने पेपर लीक होते हैं। तो फिर ये प्राइवेट एजेंसी के प्रमाण पत्र को कैसे स्वीकार किया गया? सोच करके देखिए। मेडिकल में बुलाई जा रही है चेकअप के लिए, वो नहीं आ रही है, बार-बार नहीं आ रही है, और उन्हें कैसे छूट दे दी गई बिना मेडिकल चेकअप के? ये तंत्र का ढीलापन है, उसके कमजोर पड़ जाने का प्रमाण है। ये बहुत ही खतरनाक बात है। जो दूसरी बात है दोस्तों, इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण वो ईगो की बात है। मैंने आप सबसे दुस्साहस की बात कही, ये जो दूसरा है वो ईगो की बात है। ईगो, एक प्रशिक्षु जो ट्रेनीज है उसके आप ईगो को देखिए। मतलब मैं हैरान हूं, मैं भी सिविल सर्विस का हिस्सा रहा हूं, मैं हैरान हूं कि कोई प्रोबेशन पीरियड में इस तरह का दुस्साहस कैसे कर सकता है कि वो एडिशनल कलेक्टर के कमरे को उसकी अनुपस्थिति में खाली करा दे, वहां अपना नेम प्लेट लगवा दे, वो अपनी प्राइवेट गाड़ी में लाल बत्ती लगवा दे और दूसरी तरह की परेशानियां पैदा करे, वो यहां तक कि अपने कलेक्टर के लिए। क्या उसको नहीं मालूम है कि कलेक्टर कहीं ना कहीं वो रिपोर्ट करेंगे और जिसका पिछला जो इतिहास है वो इस तरीके का गड़बड़ झाला वाला है। ये ईगो है। तो किसका ईगो है? ये एक आईएएस होने का ईगो है। इस पर भी विचार किया जाना चाहिए, क्योंकि मुझे ध्यान नहीं आ रहा है कि अभी तक मैंने जो दूसरी सर्विसेज के जो ऑफिसर्स होते हैं, जो प्रोबेशनर्स होते हैं, उनको इस तरह से कुछ करते हुए देखा हो। छोटी मोटी बातें तो अखबारों में आ जाती हैं, सुनने में भी आ जाती है व्यक्तिगत तौर पर, लेकिन इस सीमा तक जाकर के अपने ईगो को अभिव्यक्त करना, उसे मनाने के लिए कुछ भी करना, ये एक आईएएस की बात हो सकती है। तो सवाल फिर ये उठता है कि आईएएस में ये ईगो आता कहां से है? दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं कि हमारे संविधान में सेपरेशन ऑफ पावर की व्यवस्था है। आपको मालूम है कि बाकायदे जो हमारा जुडिशरी है, जो हमारे एग्जीक्यूटिव है और हमारी जो विधायिका है, इन तीनों में इस तरह की व्यवस्थाएं की गई हैं कि जो अधिकार है उसका संतुलन बना रहे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हमारी सर्विस में ये संतुलन नहीं है। ये जो आईएएस जो बनते हैं, जो प्रॉपर आईएएस की बात मैं कर रहा हूं, सच पूछे तो पूरे सर्विस पर इनका नियंत्रण होता है, पूरे सर्विस पर। और इसको लेकर के इससे पहले कई बार बातें हो चुकी हैं, कई बार सवाल भी उठाए गए हैं, और जब भी इनके खिलाफ कुछ करने की कोशिश की जाती है तो पूरा का पूरा ये जो समूह है ये उसके विरोध में उठकर खड़ा हो जाता है। आप देखिए कि बहुत से राज्यों में ये मांग की जा रही है, आईपीएस ऑफिसर मांग कर रहे हैं कि हमारी जो सीआर है, यानी कि कॉन्फिडेंशियल जो रिपोर्ट है, वो आईएएस अफसर के द्वारा नहीं लिखी जाएगी। यहां तक कि बाकायदे इंडियन फॉरेस्ट सर्विस को भी, ऑल इंडिया सर्विसेज के हैं, वो भी मांग कर रहे हैं कि नहीं, हमारी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट है वो आईएएस के द्वारा नहीं लिखी जाएगी। यहां तक कि जो आईएएस होते हैं और स्टेट में जो अवार्डी आईएएस होते हैं, जो स्टेट सिविल सर्विस से आते हैं, बाद में उन्हें आईएएस अवार्ड कर दिया जाता है, उनके बीच में भी एक जबरदस्त किस्म की टसल बनी रहती है। क्योंकि ये जो आईएएस प्रॉपर में जो डायरेक्ट रिक्रूट होकर के आते हैं, ये एक अलग ही ईगो में जीते हैं। ऐसा मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूं, मेरे अपने जीवन में बहुत से ऐसे ऑफिसर संपर्क में आए कि आज भी अपने सीनियर्स की बात कर रहा हूं, साथ के वाले को भी मैं बात कर सकता हूं, उन्हें याद करके मन श्रद्धा से भर उठता है। आश्चर्य होता था जिसके बारे में हम लोगों ने सुना था कि आईएएस अफसर ऐसे होते हैं, ऐसे होते हैं, और उनकी विनम्रता, उनकी सरलता और सहजता, दूसरों की मदद करना, सेवा भाव अद्भुत है। तो ऐसा नहीं है कि सबके साथ ही ऐसा है, लेकिन जो पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो इस तरीके का है कि उसमें जो आईएएस सर्विसेज के जो ऑफिसर्स हैं वो सुप्रीमेसी रखते हैं। आपने कहावत सुनी होगी, सैया भय कोतवाल तो अब डर काहे का। इसे थोड़ा सा बदल दीजिए, जब आप खुद बन गए कोतवाल तो अब डर काहे क्या। तो क्या आपको pujakhedkar के इस दुस्साहस में और इस ईगो में इसकी झलक दिखाई नहीं दे रही है? बिल्कुल दिखाई दे रही है। दोस्तों, सच पूछिए तो जो तीसरा इश्यू उठता है वो सर्टिफिकेट को लेकर के है। और आप देखेंगे कि अब बहुत से सर्टिफिकेट्स पर सवाल उठाए जाने लगे हैं, लेकिन इस सर्टिफिकेट की केवल दो कैटेगरी है, एक obc जिसमें क्रीमी लेयर की बात होती है और दूसरी जो है वो ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की बात होती है। आप जानते हैं कि हमारे देश में कितने लोग इनकम टैक्स देते हैं, जबकि डेढ़ सौ करोड़ की आबादी है। इसका मतलब यह हुआ कि जो आप आय की गणना करते हैं वो इनकम टैक्स के आधार पर करते हैं।
और हमारे यहाँ काले धन का बाजार है, दूसरी कमाइयां होती हैं, लोग सरकारी में दिखाते नहीं कि मेरी इतनी कमाई है, तो अच्छे खासे कमाई करने वाले लोग भी पता लगा कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में आ रहे हैं, क्रीमी लेयर में नहीं आ पा रहे हैं और उसका फायदा ले रहे हैं, और जिनके लिए इस reservation की व्यवस्था की गई थी वे बेचारे प्रतीक्षा में हैं, क्योंकि उनके पास न तो धन की ताकत है, न ही उनके पास प्रशासनिक ताकत है और न ही उनके पास राजनीतिक ताकत है। तो कहीं न कहीं ये जो पूरा का पूरा मामला है, ये हमारे यहाँ जो राजनीति, जो प्रशासन और जो धन, इन तीनों के बीच में जो एक जबरदस्त किस्म का गठबंधन बना हुआ है, यानी कि हम एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, उसका भी प्रमाण प्रस्तुत करता है। यूपीएससी क्या कर लेगी? दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं कि यूपीएससी जो चयन करती है उसकी अपनी सीमाएं हैं। इंटरव्यू के आधार पर किसी के भी इंटीग्रिटी और एथिक्स को जज नहीं किया जा सकता। लेकिन मुझे एक बात तो लगती है, जब मसूरी में ट्रेनिंग की शुरुआत होती है, वहां कम से कम उनके बिहेवियर से इस बात का पता लगने लगता है कि ये किस तरीके का ऑफिसर होगा, ये रूलर है या सर्वेंट है, पता लग जाता है। क्या वहां भी इस बात का अनुमान नहीं लगाया जा सका कि puja khedkar किस तरह के ऑफिसर होंगी, या हो सकता है कि वहां उन्होंने ऐसा नहीं भी किया हो, I don't know. तो दोस्तों, इस तरह से कुछ सवाल यहां उठते हैं। देखिए, हर सर्विस की अपनी एक डिग्निटी होती है। आईएएस को समाज कितना सम्मान देता है, कितना आदर देता है। तो सीधी सी बात है कि आपको उसके अनुकूल अपनी डिग्निटी को मेंटेन करके चलना होगा। मैं बहुत देखता हूं नए नए ऑफिसर्स आ जाते हैं सोशल मीडिया पर, Instagram पर और दूसरे पर किस किस तरह के रील्स डालते रहते हैं। देख करके सच पूछे तो आंखें थोड़ी सी झुक सी जाती हैं कि ये एक्ट्रेस का काम होना चाहिए या मॉडल का काम होना चाहिए या इन दोनों का काम होना चाहिए या उसी में ही एक आईएएस ऑफिसर को भी शामिल कर लिया जाना चाहिए। तो सर्विस की अपनी डिग्निटी भी होती है। नो डाउट दोस्तों कि puja khedkar के इस मामले ने इस सर्विस की डिग्निटी को, केवल आईएएस की डिग्निटी को नहीं बल्कि यूपीएससी के द्वारा रिक्रूटेड सारी सर्विसेज की डिग्निटी को एक बहुत बड़ा धक्का पहुंचाया है। Let us सी कि अब आगे क्या होता है। तो दोस्तों, इस विषय के बारे में बस इतना ही, और इसी के साथ ही दोस्तों आज के इस डेली ऑडियो लेक्चर को अब यहीं समाप्त करता हूं। नमस्कार।